नमस्कार दोस्तों मैं वेद प्रकाशक वाश शोगत करता हूँ इस चानल पर आज बात करेंगेंगे हम अbelाइन फ्रूट्स और वेजटेवल बिजनेस को सुरू करने में कितना खरचा आता है वेबसाइड बनाने में कितना खरचा आता है वीडियो को पूरा देखना सब चीज समझ मैंगी देखिए दूसरा वीडियो में इसली बना रहो क्योंकि जो एक वीडियो में ने बनाए थी वो यूटूब से डिलेट हो गई क्योंकि किसे ने copyright मारा यह देख लिजी आप इस तरह से copyright मारा और बहुत लोलू सा इंसान है जि बिजनिस कैसे स्टार्ट करें तो आपको first of all अपना माइंड सेट अप करना है पहले यह नहीं कि आपने एक वीडियो देखा और शुरू हो गया बिजनिस करना आपको माइंड सेट अप करने कि आपको ऑनलाइन प्रोड़क्ट सेल करना है ऑनलाइन फूट और वेजटेबल बनाना अभी स्टार्टिंग में ऑफलाइन स्टोर इस्टोर मेंस आप चाहे घर पे बनाओ चाहे आप किर्यास दुकान लेकर बनाओ चाहे आपके खुद की दुकानों उसमें बनाओ एक स्टोर बनाओ जहां पर आपको वेजटेवल को बेचना है अब आप सूच रहों कि इतना छोटा काम है मैंने इतनी पढ़ाई कि यह कि देखिए आपको प्रोफेशनली कोई काम छोटा नहीं होता है आप शुरू करो वह बहुत बड़े लेवल तक जाते हैं तो आपको अगर शुरू में स्टोर बनाना तो स्टोर बना सकते हैं नहीं तो डारेक्ली फिर इसके बाद हमको उसे लेके जाना है आनलाइन अना जब कोई भी हम बिजनस कोलते ना तो उसमें सबसे ज्यादा जरूरी चिदर होती हैं सौफवेर की जो अभी हम आंगे बात करें हैं कि इतने का सौपवर मनेगा कैसा चीज हैं तो सौफवेर बहुत जरूरी है जो उस बि Offwear भी हां पर होता है website हो गया mobile app हो गया और इसके अलाबा आपका billing machine हो गया billing machine आपको जरूरी होगी क्योंगी offline store में billing machine आपको लगेगी तो website और mobile app जो होगे उसके ठुरू आपके online order आएंगे website किस तरह होती है आपको अगर नहीं पता तो में बता है तो website या वेबसाइट है शॉपिंग की वेबसाइट है तो इसी तरह आपकी वेबसाइट हो जाएगी है अगर आप बनवाओगे तो कितना खर्च आएगा मैं आँगे बताऊंगा अगर आपक वेबसाइट हैं टो असी तरह है आप काम करेंगे तो यह हो गयाप काल काम क्याइब आप कैसे आपको और अपनाना बनाना है किसा ऊचालते हैं तो वाटस आफ को हमारे देगेना वोटसब कर दीजेए आपको पर देब मुल जाएगा है मैं बनवा सकते हैं हमारे तुरू अगर आपके कोई टर्श में हैं आपका कोई साथ ही फ्रेंड यार्मित्र जो भी बनाता हो उससे आप बनवा सकते हैं कोई इसूर नहीं है तो यह हो गया वेबसाइट हो रहा है फिर फिर स्टोर का सैटप करेंगे स्टोर सैटप करने में भी आपका कितना विपशच लगवानिया तो वह आपके अतना खार्च करने के जरूंए तो पैसा है तो कोई दिक्कर नहीं खर्च करो आराम से अच्छा बनाओ ताकि customer आपके पास आएं और आप से shopping खरीद के लेके जाएं तो store बनाएं और website बनाएं इनका खर्चा हो गया मनलीजी एक लाग का अगर store बनाएंगे स्टार्टिंग में प्लस website और आपका हो गया अभी देखो जरूरी नहीं है कि आप store बनाएं आप इसको घर से भी कर सकते हैं इस्टोर बनाना कंपल सरी नहीं है मैं आपको यह बता दो तो यह चीज़ आप ध्यान में देना तो website का खर्चा हो गया इसके बाद आपको Deliveries Delivery equipment लगेंगे Delivery equipment मिस क्या जैसे Delivery basket हो गया जो delivery boy के टी-shirt हो गयी Delivery boy के युनिफर्म हो गये तो Delivery equipment में बाइक भी आती है Delivery बाइक आती है बाइक आपको लेरे पड़ेगा आपके पास बाइक है एक दो बाइक तो कोई दिख्कर नहीं एक बाइक है तो चलेगा शुरू में delivery करने के लिए deliveries बढ़ जाए, काम बढ़ जाए तक फिर हम को इस सब चीज़ां और बढ़ाने चाहिए शुरू आती में इतना ख़रचा में नहीं करना चाहिए हर जगए पिर शुरू शुरू में हम इतना खरचा कहीं गढ़ाते तो आपके पास buy quality होगी, उससे आपको delivery करना है, delivery boy को रखना है, delivery boy की salary पाच 6,000 रुपे रख लीजे, incentive base में भी कर सकते हैं कि भाई, आप इतने delivery करना है, आपको इतनी salary मिलेगी, या फिर fix amount दे के भी रख सकते हैं, एक delivery boy, starting में आप एक या दो delivery boy रख सकते हैं, और बड़ी company और खुब सारे investment करके बड़ा काम कर शुरू किया है, तो और ज्यादा delivery रख सकते हैं, वो आपके उपर depend करता है, कोई fix नहीं कि आप एक रखो दो रहो, जितना आपके पास fund नहीं है, जितनी बड़ी company, जितना बड़ा काम है, उसके हिसाब से आप employee हायर करो, और उस नहीं हैर करना होगा, उसको भी रखना होगा, तो उसकी भी सालुरी आप 7-8,000 रुपे रख सकते हैं, फिर इसके बाद आपको एक computer system लेना पड़ेगा, एक billing machine लेना पड़ेगा, तो computer system, printer और एक billing machine का cost आपका 30-40,000 रुपे हो जाएगा, तो मेरे खाया से billing machine अभी सुरू म मत लिखी क्योंकि आपका जो online का software रहेगा, वेबसाइट आप, उसी में बिल जन्रेट हो जाएगा, आपको print करने की ज़रोते हैं, सिर्फ print होगा, print out आप वहाँ directly निकाल सकते हैं, जिसको आप उसमें अच्छा खासा काम का सकते हैं, तो print out आपका निकल जाएगा, ठीक है, अगर आप marketing करोगा अपने business की, तो marketing में आपका कितना खर्च हो जाएगा, आप के उपर है कि कितने बंपलेट आप बन वा रहे हो, कितने बैनर बन वा रहे हो, और टो रिक्षा वाले में कितना आप खर्च कर रहे हो, कितना आप costing लगा रहे हो marketing में, कि आप online capman भी run करवा कर रहे हो, online facebook में marketing कर रहे हो, तो एक मोटा मोटा हिसा 5-10,000 रुपे marketing cost आप लगाएंगे, starting में तो चलेगा, और बड़ा business है, 2-3-4 city में चल रहे हो, तो आप उसके online marketing कीजिए, online आप campaign run कीजिए, ताकि आपके business के बारे में पता चले लोगों को आपका business बढ़े ग्रो करे, देखो, जब एक company शुरू होती है, तो शुरू में आपको funding देने कोई नहीं आता, funding हमको मिलती है, कब जब हमारा business चलने लगता है, business run out हो जाता है, हम थोड़ी बहुत profit कमाने लगते हैं, जब तब आते हैं बाहर के investor और पैसा देते हैं, लाको करोडों रुपे की भाई, ये लो हमसे 2 million dollar ले लो, और इसमें investment करो, और इसको आँगे बढ़ाओ company को, और grow करो, तब हमको funding मिलती है, और फिर हमारी company देले देले grow करती है, फिर जान पिचान में आती है, तो ये बहुत आगे की process है, पहले आप अपने business को property बनाओ, थोड़ा नाम कमाओ, इसके बाद आपको funding मिल जाएगी, लेकिन आपको बहुत approach करना पड़ेगा, इतना easily नहीं है, थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, तो ये सब खर्चे हैं, जो मैंने बताया हैं, आपको कि online business शुरू करने में, ये खर्चे आते हैं, delivery equipment आपको लेना पड़ेगा, और computer system, billing machine, website development, website और mobile app क खर्चा, इसके बाद store का खर्चा, और salaries जो आप दोगे उसका खर्चा, तो ये सब खर्चे आपको लगेंगे, जब आप शुरू करोगे, तो कम से कम आपके जेब में, एक लाक रुपए दो होनी चाहिए, कम से कम, आप अगर store नहीं बनाते, घर से ही काम शुरू करेंगे, तो आपके पास एक लाक रुपए होनी चाहिए, कम से कम, और मानलीजी आपको सर्फ बेसिक लेवल पे जानना है, सीखना है, शुरू करना है, तो एक छोटी सी वेबसाइट, जो 8 से 10 जार रुपए में बन जाएगी हमारे आपे, तो उसको बनवा के आप डारेक्ली बिजन बिजनेश शुरू कर सकते हैं, और आपके पास प्रोडक्त रखने के जरूरत नहीं, आपको डेलेवर रखने के जरूरत नहीं, व्लॉय रखने के जरूरत नहीं, एक छोटी सी वेबसाइट बनाओ, पास से 10 जार पे खर्चे में, आप मार्केट से प्रोडेक्ट उठाकर डिलेवर करो, जैसी कोई ओडर आपके पास, उसकी मार्केटिंग खुद करो, मार्केटिंग में पंप्लेट वगएर बनवालो, कम से कम रेट में, तो थोड़ी बहुत खर्चे में भी इसको शुरू किया सकते हैं, जरूरी नहीं कि बहुत पैसा लगाया जाए शुरू में झाल